Hello everyone, I am Swati and welcome to the PythonForDataScience series. और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Lecture नंबर 2, जिसके अंदर हम कवर करेंगे डेटा टाइप्स एंड वेरिएबल्स के बारे में। और data science हम पढ़ाई कर रहे हैं तो ऑब्वियसली डेटा टाइप्स क्या होता है, कैसे हम उसे स्टोर करते हैं वेरिएबल्स में, वेरिएबल्स का नेम रूल क्या होता है और किस किस तरीके का डेटा जो होता है अवेलेबल होता है Python के अंदर, क्या क्या डेटा टाइप्स होते हैं, इन सारी चीज़ों को आज हम काफ़ी डिटेल में अंडरस्टैंड करेंगे आज की क्लास में। मुझे उम्मीद है कि Lecture नंबर 1 के जो कॉन्सेप्ट थे वो आपको समझ में आए होंगे। अगर कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम आए, कोई परेशानी आए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, ताकि वहाँ पे भी हम आपके जो Doubts हैं उसको रिजॉल्व कर पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास आज की। बट उसके पहले नोट्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब भी हम कोई पढ़ाई करने बैठे हमारे पास नोट्स अवेलेबल होना चाहिए। तो एक बार हम देख लेते हैं कि किस तरीके से आज की क्लास के नोट्स आपको मिलेंगे। तो चलिए हम एक बार उसको देख लेते हैं, उसके बाद शुरू करते हैं क्लास आज की। तो इस सीरीज को शुरू करने से पहले एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, मैं नहीं चाहती कि हमारे किसी भी लर्नर का थोड़ा सा भी टाइम वेस्ट हो, क्योंकि जब हम ऑलरेडी तैयारी कर रहे होते हैं तो हमारे लिए हमारा एक एक मिनट भी कीमती होता है। तो जिसके पहले कि हम कोई भी सीरीज को फॉलो करें उसके लिए हमारे पास प्रॉपर नोट्स अवेलेबल होना चाहिए, हमारे पास डेटा सेट अवेलेबल होना चाहिए और हमारे पास जितनी भी code रिलेटेड फाइल्स होती हैं वो सारी चीज़ें हमारे पास एक जगह अवेलेबल होना चाहिए। इसलिए मैं सबसे पहले आप लोगों को बताऊंगी कि आप लोग जब इस मेरी Python की सीरीज को फॉलो करेंगे तो हर दिन हर जो लेक्चर्स आपके होंगे उसका नोट्स और कोड्स या फिर जो भी आपकी फाइल्स है वो आपको कहाँ पे मिलेगी। तो इसके लिए आपको सिंपल सा द iScale की वेबसाइट पे जाना है। आप गूगल पे जाएंगे और वहां पे जाके लिखेंगे द iScale डॉट कॉम, तो आपको यहाँ पे द iScale की जो वेबसाइट है वो सबसे पहले मिल जाएगी। यहाँ पे आपकी वेबसाइट ओपन हो चुकी है। इसके बाद हम यहाँ पे देख सकते हैं टॉप में एक्सप्लोर कोर्सेज का आपको ऑप्शन मिलेगा। हम जाके क्लिक करेंगे एक्सप्लोर कोर्सेज में और यहाँ पे कई कई सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं जहाँ पे हम यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑल कैटेगरीज करके, यहाँ पे हियर यू कैन सी। तो यहाँ पे हम जाएंगे और ड्रॉप डाउन में हम सेलेक्ट कर सकते हैं कि हमें फ्री कैटेगरी का कोर्स चाहिए, तो हम यहाँ पे फ्री कैटेगरी को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद हम यहाँ देख सकते हैं कि फ्री कैटेगरी के हमारे पास कोर्सेज दिखने लग गए, जिसमें से हमें जाना है फ्री data science कोर्स में। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा फ्री data science कोर्स का। हम इस कोर्स को जाके ओपन करेंगे। जैसे ही हम आपको हम यहाँ इस कोर्स को ओपन करेंगे आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख जाएगा डाउनलोड ब्रोशर का और एनरोल नाउ का। तो आप यहाँ से ब्रोशर भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब सबसे पहला स्टेप होगा हमारे लिए एनरोल नाउ का। तो हम यहाँ जाएंगे, एनरोल नाउ पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके से हमें यहाँ पे पेज जो है वो देखने के लिए मिलेगा। अब अगर आप द iScale की वेबसाइट पे पहली बार आ रहे हैं तो आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, अदरवाइज आप डायरेक्ट भी लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पे iScale की वेबसाइट में फर्स्ट टाइम अगर आ रहे हैं तो यहाँ पे रजिस्टर नाउ का आपको ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे सिंपली आपको जाना है और यहाँ पे रजिस्टर करना है। तो यहाँ अब हमें बेसिक अपनी डिटेल्स डालना है, जैसे आपके नाम का first name, then after you have to write your last name. इसके बाद आप यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालेंगे।
So here I am just writing the email ID. इसके बाद आपको अपना Contact नंबर डालना है। So I am writing here the contact number. अगर यही आपका WhatsApp नंबर भी है तो आप यहाँ पे चेकबॉक्स में टिक कर सकते हैं। Then you have to select your gender. और इसके बाद हमें फाइनली यहाँ पे रजिस्टर की बटन दिखेगी, यहाँ पे जाके हमें क्लिक करना है। Then next यहाँ पे स्टेप होगा ओटीपी वेरिफिकेशन का, तो हम यहाँ चेकआउट कर लेते हैं ओटीपी और here we have got the OTP also, तो हम यहाँ जाके ओटीपी डाल देंगे। So I am writing here the OTP. All right, इसके बाद आपको यहाँ पे वेरीफाई ओटीपी करना है। जैसे ही आपका ओटीपी यहाँ पे वेरिफिकेशन सक्सेसफुली हो जाएगा, आप यहाँ पे अपना पासवर्ड जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। सो लेट्स सपोज मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड क्रिएट कर लेती हूँ। आप जो चाहे वो अपना पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। And here we are creating the password. अब ये फाइनल हमारा स्टेप सारा कंप्लीट हो चुका है और इसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलेगा आपका डैशबोर्ड। अब यहाँ पे हम जाएँगे एक्सप्लोर कोर्सेज में और यहाँ जाके हम यहाँ पे फ्री कोर्स जो है इसमें हम एनरोल करेंगे। तो एक्सप्लोर कोर्स में जाने के बाद मैं यहाँ पे वापस फ्री कैटेगरी में जा रही हूँ और हमें data science के इस फ्री कोर्स में जाके एनरोल करना है। तो मैं यहाँ पे जो data science वाला कोर्स है इसमें मैं यहाँ पे जा रही हूँ। अब मैंने वापस से इसको ओपन किया, अब मैं प्रॉपर तरीके से रजिस्टर कर चुकी हूँ। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा एनरोल नाउ का। Here you guys can see, here we are having the option for enroll now. तो अब यहाँ जाके हम लोग एनरोल नाउ करते हैं। अब इसके बाद इस कोर्स को पढ़ने के लिए कंप्लीटली फ्री है, कुछ भी आपको अमाउंट नहीं देना है, जीरो रुपीज है। अब इसके बाद सिंपल यहाँ पे आपको एनरोल नाउ का यहाँ पे एक बटन दिखेगा, नीचे स्क्रॉल करना है, एनरोल नाउ की बटन पे जाके सिंपली क्लिक करना है। बहुत आसान सा प्रोसेस है ये। जैसे ही आप यहाँ पे कोर्स में एनरोल कर लेंगे, अभी हमारा कोई प्रीमियम कोर्स नहीं इसलिए यहाँ खाली दिखा रहा है। फ्री कोर्स में हम जैसे ही जाएँगे हमें यहाँ पे दिखा देगा हमारे फ्री कोर्स में कि हमने फ्री data science का जो कोर्स है इस पे एनरोल किया हुआ है। अब इसके बाद आप यहाँ जा सकते हैं, स्टार्ट कोर्स कर सकते हैं और इस कोर्स को हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। इस कोर्स को आप जैसे ही ओपन करेंगे आपको यहाँ पे सारी की सारी चीज़ें जो है वो शो होने लगेगी। So let's just open the course. अब ये कोर्स हमारा ओपन हो चुका है और हम यहाँ देख सकते हैं कि machine learning का ऑलरेडी यहाँ पे लेक्चर्स डला हुआ है निशांत भैया का। इसके अलावा अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ पे PythonForDataScience आपको यहाँ सारे लेक्चर्स मिल जाएँगे। फर्स्ट वाला जो आपको यहाँ लेक्चर है यहाँ पे सारा वीडियो लेक्चर मिलेगा। इसके बाद अगर हम यहाँ पे सेकंड देखें तो यहाँ पे आपको नोट्स का भी यहाँ पे सारे के सारे जो भी लेक्चर्स मैं आपको पढ़ाते जाऊँगी, कभी नोट्स होंगे, कभी डेटा सेट होगा, कभी कुछ और फाइल्स होंगी, तो वो सारा भी आपको यहाँ पे मिलते जाएगा। इसके साथ ही आप लोग यहाँ देख सकते हैं कोई डाउनलोड का ऑप्शन है, तो आप यहाँ पे इस नोट्स को डाउनलोड करके भी रख सकते हैं ताकि इन फ्यूचर जब भी आपको ज़रूरत पड़े आप इन नोट्स की हेल्प ले पाएँ।
तो यहाँ तक मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा नोट्स कैसे आपको लेना है। हर एक दिन के जो लेक्चर्स यहाँ पे होंगे, सारे के सारे लेक्चर्स का आपको नोट्स इसी तरीके से अवेलेबल हो जाएगा। तो फ्री कोर्स में इस तरीके से आपको एनरोल करना था। चलिए अब शुरुआत करते हैं हमारे लेक्चर वन के टॉपिक्स के साथ। ऑल राइट, तो शुरू करते हैं क्लास आज की, जहाँ पे वेरिएबल्स एंड डेटा टाइप्स को हम लोग डिटेल में समझेंगे। सबसे पहले एक एग्जाम्पल कंसिडर करते हैं। जैसे मान लीजिए कि कोई एक ई कॉमर्स कंपनी है जिसके पास कस्टमर का डेटा है। अगर मैं यहाँ पे एक कस्टमर की बात करूँ, जैसे यहाँ पे एक कस्टमर है प्रिया, जिसका नाम है प्रिया, एज है 22 और उसका जोग्राफिकल लोकेशन है पुणे। तो ये एक बेसिक सा डेटा हमारे पास में दिया हुआ है, एक पर्सन का डेटा हमारे पास अवेलेबल है। लेकिन जब हम लोग as a data scientist companies के अंदर काम करते हैं या data analyst, तो हमारे पास बहुत सारा डेटा होता है, राइट। मिलियंस ऑफ कस्टमर्स का हज़ारों डेटा हमारे पास में अवेलेबल होता है। तो ये रहा, अगर आपको एक बेसिक से इंफॉर्मेशन दी है तो ये आपका एक बेसिक सा डेटा हो गया। लेकिन जब हम लोग काम करते हैं किसी कंपनी के अंदर, तो इस तरीके का हम लोगों को बहुत सारा डेटा मिलता है। अब अगर हम लोग यहाँ देखें तो यहाँ पे प्रिया यादव, रानू शर्मा, राहुल, सनी, आयुष, पिंकी, ऐसे बहुत सारे अलग-अलग कस्टमर्स का डेटा आपको एक टेबल के फॉर्मेट में बन के मिला है। और जब आपके पास बहुत सारे कस्टमर्स का डेटा इस टेबल के फॉर्मेट में अवेलेबल होता है तो इसको हम लोग बोलते हैं tabular data set. Data set इसलिए क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे कस्टमर्स की डिटेल इंफॉर्मेशन एक सेट में आपको दे दी गई है डेटा के फॉर्मेट में, तो एक टैबुलर डेटा सेट आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो यहाँ पे तो खैर लिमिटेड मैंने पाँच छः कस्टमर्स लिखे हैं। जब आप एक्चुअल एक्सेल के डेटा सेट्स के साथ में काम करना शुरू करेंगे सी एस वी फाइल या एक्सेल फाइल में, तो वहाँ पे मिलियंस ऑफ कस्टमर्स का डेटा रहता है जिसके साथ में हम लोग डील करते हैं। तो ये जैसे डेटा है, तो यहाँ पे देखो बहुत सारे कस्टमर्स की इंफॉर्मेशन मैंने एक साथ एक टेबल बना के दे दी और इसको कहा जाता है टेब्यूलर डेटा सेट। अब यहाँ पे हम देख सकते हैं जैसे ये प्रिया यादव, इसने नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स पाँच लिए हैं, इसका फ़ोन नंबर आइडेंटिफाई वेरिफिकेशन हो चुका है, इसने टोटल जो कॉस्ट है, जो शॉपिंग की है वो है sixteen hundred fifty two point three five rupees और इसने जो ऑर्डर किया है वो स्किन केयर और हेल्थ केयर का सामान इसने ऑर्डर किया है। तो ऐसे अलग-अलग कस्टमर्स का आप यहाँ पे देख सकते हैं अलग-अलग डेटा जो है दिया हुआ है। और जब बहुत सारे कस्टमर्स का डेटा एक साथ दे दिया जाए तो उसको हम लोग कहते हैं डेटा सेट, राइट। अब देखो यहाँ पे अगर हम लोग डेटा की बात करें तो जैसे मैं मान लीजिए ये प्रिया यादव, ठीक है, ये कस्टमर का नाम हो गया, राइट। नंबर ऑफ प्रोडक्ट इसने पाँच लिए हैं, इसका फ़ोन नंबर वेरीफाई हो चुका है, कॉस्ट इतनी है और हेयर केयर और स्किन केयर के प्रोडक्ट्स लिए हैं। तो ये जितना भी डेटा अभी हम लोग देख रहे हैं ये किस टाइप का डेटा है, ये आपका टेक्स्ट बेस्ड डेटा है। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे स्किन केयर, हेल्थ केयर या फिर प्रिया यादव, ये किस तरीके का डेटा है, तो ये टेक्सचुअल फॉर्मेट का डेटा है। और इसके साथ ही अगर हम लोग नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स और कॉस्ट को अगर देखें, यहाँ पे कॉस्ट और नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स को देखें तो ये कैसा डेटा है, तो यहाँ पे कुछ नंबर्स के फॉर्मेट में भी डेटा है, न्यूमेरिक डेटा।
तो अक्सर हम लोग ये अगर डेटा की बात करें तो डेटा कैसे कैसे फॉर्मेट में अवेलेबल हो सकता है? टेक्स्ट के फॉर्मेट में हो सकता है, नंबर्स के फॉर्मेट में डेटा हो सकता है, राइट। अभी हम Python की बात नहीं कर रहे, अभी हम सिर्फ और सिर्फ डेटा को समझ रहे हैं। तो इस तरीके का डेटा होता है। लेकिन क्या अगर कोई फोटो बनी हुई है किसी की, कोई किसी की इमेज है, तो वो भी क्या डेटा होगा? तो हाँ ज़रूर, अगर किसी की फोटो भी है ना तो वो भी आपका डेटा का ही काम करेगा। जैसे कि आगे चल के जब आप data science में आगे बढ़ोगे तब आपको एक फील्ड होता है कंप्यूटर विजन नाम से, जो कि विजन मतलब नाम से ही समझ में आ जाता है कि इमेज के साथ में डील करता है। जिसको पढ़ने के लिए जब आप कंप्यूटर विजन पढ़ेंगे तो उसके लिए आपको ना डीप लर्निंग में एक सी एन एन करके चीज़ होती है उसको पढ़ना पड़ेगा, जो कि हेल्पफुल होती है इमेज क्लासिफिकेशन के लिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं ड्राइवरलेस कार की, ठीक है, अगर हम लोग यहाँ पे लेट्स सपोज बात करते हैं कि कोई एक ड्राइवरलेस कार है, ठीक है, तो अब ये ड्राइवरलेस कार मूव कर रही है रोड पे, तो अब इसके सामने हो सकता है कि कोई ट्री आ जाए, हो सकता है इसके सामने कोई माउंटेन आ जाए, या कोई भी एक्स वाई जी जेड चीज़ें आ जाए, राइट। तो अब या हो सकता है कि इसके सामने कोई ह्यूमन बीइंग आ जाए। अब इस कार में कोई ड्राइवर तो बैठा है नहीं, ए आई बेस्ड कार है, तो ये कैसे रिकॉग्नाइज करेगी कि इसके सामने क्या-क्या ऑब्जेक्ट आ रहा है? तो जो भी ऑब्जेक्ट इसके सामने आएंगे उसकी इमेज को ये पहले डिटेक्ट कर लेगी और उसके अकॉर्डिंग अपने एक्शन को लेगी। अगर एकदम सामने पेड़ आ जा रहा है तो कार यहाँ से साइड वाले रास्ते से चले जाएगी। तो ये जितने भी इमेजेस होते हैं उसको कैसे पता चलेगा जब तक आपके पास में इमेज जो होता है डेटा के फॉर्मेट में ना आ जाए। तो आपका डेटा टेक्स्ट के फॉर्मेट में हो सकता है, नंबर्स के फॉर्मेट में हो सकता है और इवन इमेजेस के फॉर्मेट में भी आपका डेटा हो सकता है। अब मैम क्या ये जो डेटा होता है ये वीडियो के फॉर्मेट में भी हो सकता है क्या? तो डेफिनेटली वीडियो के फॉर्मेट में भी डेटा हो सकता है। और जब आप लोग अभी जो हम लोग Python बेसिक पढ़ेंगे तो इसमें हम लोग टेक्स्ट का फॉर्मेट में डेटा और नंबर्स के फॉर्मेट में डेटा की बात करेंगे। जब आप आगे चल के डीप लर्निंग पढ़ोगे ना, वहां पे आपको कोई ऐसी इमेज भी मिल जाएगी जहां पे आपको इमेज के साथ काम करना पड़ेगा या वीडियोस के साथ काम करना पड़ेगा। तो ये हाई लेवल चीजें जो होती है, जो आप डीप लर्निंग machine learning के अंदर पढ़ते हैं, तो वहां पे आपका वीडियो जो होता है वो भी डेटा ही है। ऑडियो अगर हम लोग बात करें, जैसे हम लोग एलेक्सा की बात करें तो क्या है, एलेक्सा को हम लोग बोलते हैं hi Alexa please play the song of let's suppose Vande Mataram, right, let's say मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ। तो जब मैं एलेक्सा को बोल रही हूँ तो मैं किस फॉर्मेट में बोल रही हूँ, एक ऑडियो के फॉर्मेट में। तो ऑडियो भी जो हो गया आपका, ऑडियो भी आपका डेटा ही होता है। तो मैंने उसको इन्फॉर्मेशन दी ऑडियो के फॉर्मेट में, उसने सुना, प्री प्रोसेस किया और फिर एलेक्सा बोलना शुरू करती है कि hi this is your song, right. तो यहाँ पे जितना भी कॉन्वर्सेशन हो रहा है, हम जो डेटा दे रहे हैं वो किस फॉर्मेट में दे रहे हैं, ऑडियो के फॉर्मेट में, राइट। तो ये जो जी ए एन होता है, जैसे जनरेटिव एडवर्सरियल नेटवर्क्स, ये जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं, ये सारी चीज़ें आपका डेटा होता है। तो अभी सिर्फ मैं आपको इतना समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि डेटा कैसे कैसे हो सकता है। डेटा आपका नंबर जो होता है वो भी डेटा हो सकता है। आपका अगर कुछ चीज़ टेक्स्ट में लिखी है, जैसे हम लोग मैसेज करते हैं एक दूसरे को टेक्स्ट में लिख के, वो भी आपका डेटा है। इमेजेस जो है वो भी आपका डेटा है, वीडियो जो है वो भी डेटा है, और आपका जो ऑडियो है वो भी आपका डेटा ही तो है। अब इस चीज़ को अगर हम लोग प्रैक्टिकल समझें तो चलो हर चीज़ को प्रैक्टिकल समझना बहुत अच्छी आदत होती है। हम लोग डायरेक्ट चलते हैं अमेज़न की वेबसाइट पे। मैंने गूगल पे जाके अमेज़न लिखा है, ये है अमेज़न की वेबसाइट, इसको मैंने ओपन कर लिया। अब आप जैसे यहाँ पे अमेज़न की वेबसाइट को खोलेंगे यहाँ पे, तो अब आप देखेंगे कि यहाँ पे देखो लिखा हुआ है अंडर 299। तो यहाँ पे 299 क्या है आपका, एक न्यूमेरिक फॉर्मेट का डेटा है। जितनी चीज़ें आपकी यहाँ लिखी हुई है, जैसे यहाँ लिखा है इलेक्ट्रॉनिक्स, तो क्या है ये टेक्स्ट के फॉर्मेट में डेटा है। अब आप यहाँ पे ये इमेजेस देख रहे हैं, तो ये इमेजेस क्या है, ये इमेजेस भी आपका डेटा है। तो हम लोग यहाँ पे कोई भी एक प्रोडक्ट जो है इसको ओपन करते हैं। लेट्स सपोज यहाँ पे मुझे एक बोर्ड दिख रहा है, अब बोर्ड का कोई भी एक ईयरपॉड लेट्स सपोज हम लोग जाके ओपन करते हैं। अब जैसे ही मैं यहाँ पे इस बोर्ड का ईयरपॉड ओपन कर रही हूँ, आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि जितनी भी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है बोर्ड के ईयरपॉड के बारे में, ये सब एक टेक्स्ट के फॉर्मेट का डेटा है। प्राइस लिखा है कि नंबर के फॉर्मेट में डेटा है। अब हम लोग यहाँ पे इसकी फोटो देख पा रहे हैं, तो ये इमेज भी तो डेटा ही हुआ आपका, राइट। अब हम लोगों को यहाँ पे वीडियो देखने का भी ऑप्शन मिलता है। तो लेट्स सपोज अगर हम यहाँ पे वीडियो प्ले करें, तो ये जो वीडियो आपका चल रहा है, that video is also what data, right. तो हम लोग देख ही रहे हैं कि कोई भी आप वेबसाइट यूज कर लें, वहाँ पे ऑडियो, वीडियो या फिर इमेज या फिर टेक्स्ट या नंबर्स के फॉर्मेट में डेटा आपका अवेलेबल होता ही है। तो डेटा सेट कितने कितने टाइप के होते हैं, किस किस टाइप के होते हैं, ये बेसिकली हम लोगों ने थोड़ा सा बेसिक्स अभी समझा है। अब हम लोग आते हैं python में डेटा टाइप्स क्या-क्या होता है। अभी हमने सिर्फ इन जनरल डेटा समझा, अब देखते हैं कि जो python एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है उसके अंदर कितने टाइप का डेटा जो है, किस टाइप के डेटा टाइप्स अवेलेबल होते हैं। तो अब अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो बेसिक सबसे पहले अगर आपको इमेजेस के साथ काम करना है या वीडियोस के साथ या ऑडियोस के साथ काम करना है, तो उसके लिए पहले आपको python पढ़ना पड़ेगा, फिर machine learning पढ़ना पड़ेगा, डीप लर्निंग, उसके बाद हम लोग इतने काबिल बन पाएंगे कि हम लोग अब इमेजेस के साथ काम कर सकते हैं या वीडियोस के फॉर्मेट में डेटा को डील कर सकते हैं या ऑडियो के फॉर्मेट में। अभी सबसे पहले python में अंदर अगर हम लोग देखें क्या-क्या बेसिक डेटा टाइप्स इसके अवेलेबल होते हैं, तो python के अंदर न्यूमेरिक डेटा होता है नंबर्स के फॉर्मेट में, डिक्शनरी के फॉर्मेट में डेटा होता है, सेट के फॉर्मेट में डेटा होता है और सीक्वेंस टाइप में लिस्ट, टपल और स्ट्रिंग्स के फॉर्मेट में डेटा होता है। अब एक एक को हम लोग थोड़ा ध्यान से देखते हैं। जैसे नंबर्स को अगर मैं देखूं तो नंबर्स के में इंटीजर भी नंबर है। अब इंटीजर जैसे 3 हो गया, ये इंटीजर है, राइट। अगर मैं 3.5 लिख दूं तो ये जो डेसिमल होता है, जिसको हम लोग मैथ्स की भाषा में डेसिमल बोलते हैं, उसको python में फ्लोट्स बोलते हैं। फ्लोट्स कुछ नहीं है, सिर्फ डेसिमल ही है, राइट। कॉम्प्लेक्स नंबर हम लोगों ने पढ़ा है three plus two J, right, school के टाइम पे। तो ये जो जिस तरीके का डेटा हो गया इंटीजर, फ्लोट्स और कॉम्प्लेक्स, इसको हम लोग बोलते हैं न्यूमेरिकल डेटा, क्योंकि ये नंबर्स हैं।
इसके बाद आपका आता है डिक्शनरी। अब डिक्शनरी में क्या होता है कि आपके की वैल्यू पेयर्स होते हैं। आगे चल के मैं आपको पढ़ाऊंगी डिक्शनरी, तो थोड़ा सा सब्र रखिएगा। डिक्शनरी में की वैल्यू पेयर्स के फॉर्मेट में डेटा को हम लोग देते हैं। अब सीक्वेंस टाइप डेटा में जैसे मान लीजिए आपके पास में कोई मान लो सौ कस्टमर्स हैं, सौ कस्टमर्स का ना आपको एज जो है वो एक साथ स्टोर करना है, तो आप लिस्ट में कर सकते हो, टपल में कर सकते हो। लिस्ट, टपल, सेट, डिक्शनरी मैं आपको पढ़ाऊंगी बहुत जल्द, लेकिन आज हमारा दूसरा लेक्चर ही है, इसलिए हम लोग पहले बेसिक्स को समझ रहे हैं। अब स्ट्रिंग्स, जैसे मेरा नाम है लेट्स सपोज स्वाति, ठीक है, तो ये जो स्वाति लिखा हुआ है ना टेक्स्ट, इसको हम लोग बोलते हैं स्ट्रिंग। Python में इसको बोला जाता है स्ट्रिंग, राइट। तो ये कुछ बेसिक से हमारे डेटा टाइप्स होते हैं, सबके बारे में मैं आपको पढ़ाऊंगी, चिंता मत करिएगा। अब नेक्स्ट यहाँ पे जैसे हम लोग ये वाला एग्जाम्पल अगर देखें तो यहाँ पे ये जो प्रिया यादव है, ये किस टाइप का डेटा है, नाम लिखा हुआ है, और जब भी कोई चीज टेक्स्ट के फॉर्मेट में लिखी है तो ये हमारा डेटा हो गया स्ट्रिंग टाइप का डेटा। अब जैसे यहाँ पे फाइव लिखा है तो फाइव नंबर के फॉर्मेट में है, तो ये हो गया हमारा इंटीजर, राइट। अब यहाँ पे ट्रू फॉल्स, तो यहाँ पे ना Python के अंदर एक और डेटा होता है जिसको हम लोग बोलते हैं बूलियन डेटा। बूलियन के अंदर केवल दो ही चीज होती है, या तो कोई वैल्यू ट्रू होती है या तो होता है फॉल्स। जैसे कि फोन नंबर वेरिफिकेशन, क्या आपका फोन नंबर वेरीफाई है, सच है तो आपको ट्रू दिखा रहा है, आपका फोन नंबर गलत वेरीफाइड है तो आपको यहाँ पे फॉल्स दिखा रहा है। अब ये जैसे हम लोग यहाँ पे देखें कॉस्ट, तो हम लोग देख रहे हैं one six five two point three five rupees है। इसका मतलब ये कैसा डेटा हो गया, डेसिमल। डेसिमल को यहाँ पे हम लोग Python की भाषा में बोलते हैं फ्लोट्स। और ये स्किन केयर, हेयर केयर, अब देखो यहाँ पे ऑर्डर डिटेल्स में स्किन केयर, हेयर केयर दो दो चीजें आ रही है, तो इसको एक साथ अगर मेरे को मल्टीपल चीजों को स्टोर करना है तो इसको मैं लिस्ट में स्टोर कर सकती हूँ, टपल में, सेट में या डिक्शनरी के फॉर्मेट में, ठीक है। अभी इतना केवल बेसिक समझ के चलिए आप। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये जो कस्टमर का डेटा हमको मिला, इसी के अंदर कितने अलग-अलग टाइप के डेटे हैं। ये हो, ये हो गया आपका नंबर्स में भी क्लासिफिकेशन हो गया, ये इंटीजर है, ये फ्लोटिंग पॉइंट है, ये हो गया आपका बूलियन डेटा, ये आपका हो गया स्ट्रिंग्स, राइट। तो इस तरीके के कुछ बेसिक से डेटा टाइप्स जो है वो अवेलेबल होते हैं। तो अब अगर हम लोग बात करें इन डेटा टाइप्स की, तो इसको मैं प्रैक्टिकल करके भी आपको दिखाने वाली हूँ। अब ये तो हमको समझ में आ गया कि कोई एक कस्टमर है, उसका लेट्स सपोज नाम है स्वाति, ठीक है, उसकी एज है लेट्स सपोज 22 और वो रहती है लेट्स सपोज मान लो एग्जाम्पल पुणे, ठीक है। तो अब मेरे को इतना समझ में आ रहा है कि जो स्वाति है ना, ये स्ट्रिंग टाइप का डेटा है क्योंकि एक वर्ड लिखा हुआ है, 22 के एज है, राइट, तो एज इंटीजर के फॉर्मेट में है। और ये पुणे जो है ये भी एक स्ट्रिंग टाइप का डेटा है क्योंकि एक टेक्स्ट यहाँ पे सिंपल सा लिखा हुआ है। अब मान लो ये तो मेरे को समझ में आ गया।
अब python को, प्रोग्रामिंग को ये समझाना है कि भाई ये जो स्वाति वाला डेटा है ना, इसको मेरे को स्टोर कराना है तुम्हारे अंदर। तो python में क्या होता है, python में आपका मेमोरी लोकेशंस होती है, मेमोरी ब्लॉक्स होते हैं, राइट। अब इस मेमोरी में मेरे को स्वाति जो है, मेरे कस्टमर एक स्वाति, इसको अगर मेरे को इस मेमोरी के अंदर स्टोर करना है तो मैं कैसे करूं, राइट। अब मैं कहाँ पे, जैसे मैं स्वाति को यहाँ स्टोर करूं, यहाँ करूं, यहाँ करूं, इस मेमोरी लोकेशन में करूं या कहाँ करूं, तो इसके लिए जब भी आपको किसी डेटा को किसी मेमोरी के अंदर स्टोर कराना होता है किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर, वहां पे हम लोग यूज करते हैं वेरिएबल का। अब जैसे मान लो मैं एक वेरिएबल बना रही हूँ, एक्स नाम का मेरा एक वेरिएबल है, इस वेरिएबल के अंदर अब ये जो मेमोरी होती है इसके अंदर वेरिएबल्स अवेलेबल होते हैं। जैसे कि एक्स नाम का मेरा यहाँ वेरिएबल है, अब इस एक्स नाम के वेरिएबल के अंदर मैं क्या करूंगी, इस स्वाति वाले डेटा को डालूंगी। तो मैं यहाँ पे किसी चीज को, अगर किसी वेरिएबल में आपको किसी डेटा को डालना है, असाइन कराना है, उसके लिए हम लोग यूज करते हैं इक्वल टू का। तो इस एक्स नाम का हो गया मेरा वेरिएबल। अगर मेरे पास वेरिएबल नहीं होगा तो मेरे को कैसे पता चलेगा कि स्वाति वाला जो डेटा है वो कहाँ स्टोर है। तो एक्स नाम का मैंने वेरिएबल बनाया, इसके अंदर मैंने स्टोर करवा दिया स्वाति को, राइट। अब ये तो चलो समझ में आ गया कि ये जो एक्स वाला वेरिएबल है इसके अंदर आ गया स्वाति। अब मान लो ये जो नंबर है मेरे पास दिया हुआ 22, इसको मेरे को स्टोर कराना है। अब मैं इस 22 को यहाँ स्टोर कराना चाहती हूँ। अब मैं इसको यहाँ स्टोर करा रही हूँ तो मेरे को क्या कुछ वेरिएबल लिखना पड़ेगा। तो अब मैं यहाँ पे एक y नाम का वेरिएबल बना रही हूँ, इसके अंदर मैं इस 22 को असाइन करा रही हूँ और यहाँ पे आ गया मेरा y और लेट्स सपोज यहाँ पे आ गया मेरा नंबर 22, राइट। तो कभी भी अगर आपको कोई भी डेटा को, कभी भी आपको किसी भी डेटा को स्टोर करवाना है तो उसके लिए आपको ज़रूरत पड़ती है वेरिएबल बनाने की, राइट। तो कभी भी अगर python में वेरिएबल्स क्या होता है, variables in Python are like containers. जैसे कि लेट्स सपोज आपको एक, आपको नदी है लेट्स सपोज, ठीक है, उससे पानी उठा के आपको एक बाल्टी में डालना है, तो ये जो बाल्टी है वो क्या है, आपका पानी को होल्ड कर रहा है बकेट, राइट। इसी तरीके से आपके पास अगर बहुत सारा डेटा है, आपको उस डेटा को स्टोर कराना है, एक कंटेनर में डालना है, तो एक कंटेनर की तरह काम करता है वेरिएबल, जो कि आपके डेटा की वैल्यू को होल्ड करके स्टोर करके रखता है। तो when you assign a value to a variable, आप क्या करते हैं, आप एक वैल्यू को उठा के एक डेटा, मतलब जैसे मान लो यहाँ पे एक डेटा है, मान लो 5 नाम से, ठीक है, तो इस 5 नाम के डेटा को मैं यहाँ पे एक वेरिएबल के अंदर, एक कंटेनर के अंदर डाल के उसको स्टोर करवा के रख रही हूँ। तो वेरिएबल्स क्या होता है, वेरिएबल्स डेटा को स्टोर करवाने के लिए यूज होता है। जैसे यहाँ पे आप देखिए एज है यहाँ पे हमारे वेरिएबल का नाम और इसके अंदर 25 जो वैल्यू है इसको मैं असाइन करा रही हूँ। तो पहले ना असाइन के लिए ऐसा एरो यूज होता था, लेकिन कंप्यूटर में ऐसा एरो का ऐसा कोई सिंबल एज सच नहीं होता, तो इसको इक्विवेलेंट बना दिया गया इक्वल टू के, और हम इक्वल टू लगाते हैं, इसका मतलब आप 25 जो एक वैल्यू है यहाँ पे इसको एज नाम के वेरिएबल के अंदर स्टोर करवा रहे हैं। तो ये होता है python में वेरिएबल्स, राइट।
अब वेरिएबल का नाम यहाँ पे, नाम की अगर हम लोग बात करें तो मैम आपने एक्स और वाई नाम क्यों रखा? आप कुछ और भी तो नाम रख सकते थे ना। अब ये कोई हमारे इंसानों के नाम तो है नहीं कि हम लोग चिंटू बिट्टू सोनू रख दें। अब ये python programming में आपके नाम रखने की, नामकरण की बेसिकली बात हो रही है। तो python में रूल्स होते हैं, जब भी आप किसी वेरिएबल का नाम रखते हैं तो ऐसा नहीं है कि आप कुछ भी नाम रख दें, आपको उस कुछ रूल्स को फॉलो करना पड़ता है। तो क्या कुछ वो रूल्स होते हैं? तो हमेशा सबसे पहला रूल होता है अ वेरिएबल नेम, कभी भी आपका जो वेरिएबल है वो किसी लेटर के साथ शुरू होना चाहिए या अंडरस्कोर के साथ शुरू हो सकता है। आपका वेरिएबल जो होता है कभी भी किसी नंबर के साथ शुरू नहीं हो सकता। ये सब मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगी। आपके वेरिएबल में अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर्स हो सकते हैं, जैसे आप एक्स फाइव नाम से भी वेरिएबल बना सकते हैं या फिर आप ए बी सी टू नाम से भी वेरिएबल बना सकते हैं। आपका वेरिएबल केस सेंसिटिव होता है, जैसे मान लो मैंने तीन वेरिएबल्स बनाए, एक है एज, एक है एज और एक है एज। केस सेंसिटिव मतलब स्मॉल केस और अप, लोअर केस और अपर केस। जैसे हम लोग के लिए तो तीनों ही एज है ना, एज ही तो लिखा है, हम हम इसमें फर्क नहीं करेंगे, लेकिन जो python की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वो इसमें फर्क करेगी। क्यों? क्योंकि ये वाला एज आपका एक डिफरेंट वेरिएबल है, छोटे में लिखा है, इस वाले एज में ए कैपिटल है और इस वाले एज में सब कुछ कैपिटल है। तो python के लिए ये तीनों ही अलग अलग वेरिएबल्स हैं, राइट। अब कभी भी आप कोई भी python के कीवर्ड को वेरिएबल नहीं बना सकते। जैसे मान लो मेरे को नाम रखना है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे किसी भी वेरिएबल का नाम प्रिंट python में पहले से कीवर्ड है, हमने पिछली क्लास में हेलो वर्ल्ड जैसे प्रोग्राम्स को प्रिंट किया है, तो प्रिंट पहले से python में बना बनाया एक क्या है, कीवर्ड है। अब मैं प्रिंट अगर कीवर्ड ले लूँ और मैं एक नया वेरिएबल बना दूं और उस वेरिएबल का नाम भी मैं प्रिंट रख दूं, तो ये पॉसिबल नहीं होता है। इन रूल्स को और डिटेल में समझते हैं, डायरेक्ट अब हम लोग यूज करते हैं प्रैक्टिकल करके जुपिटर नोटबुक पे, और वहां चल के सारी चीजों को डिटेल में अंडरस्टैंड करते हैं। All right, so here is our Jupyter notebook. अब यहाँ पे ऑलरेडी मैंने हेडिंग दे रखी है। सबसे पहली चीज जो हम यहाँ करना सीखेंगे that is about the creating a variable, कि हम कैसे अब एक्चुअल प्रोग्रामिंग करके वेरिएबल क्रिएट कर सकते हैं। तो लेट्स सपोज मैं अगर यहाँ एक्स नाम का एक वेरिएबल बना रही हूँ और इसके अंदर मैं वैल्यू डाल रही हूँ फाइव, और इसके बाद हम लोग यहाँ पे प्रिंट करके देखते हैं एक्स को, तो यहाँ पे जो रिजल्ट हमें मिलेगा वो मिलेगा फाइव। अब क्या होगा, एक्स नाम का वेरिएबल क्रिएट हुआ, उसमें फाइव यहाँ पे क्या हुआ, असाइन हो गया। अब एक, एक काम करते हैं हम लोग यहाँ पे, लेट्स सपोज अब ये जो एक्स नाम का मेरा वेरिएबल बना हुआ है, अब मैं कुछ और वेरिएबल्स बना लेती हूँ इसके अलावा। जैसे मैं ए नाम का वेरिएबल बना रही हूँ, इसके अंदर मैंने वैल्यू डाल दी टेन, बी नाम का वेरिएबल बना रही हूँ, उसके अंदर मैंने वैल्यू डाल दी टू पॉइंट फाइव, एक सी नाम का वेरिएबल बना रही हूँ, इसके अंदर मैं एक डाल देती हूँ लेट्स सपोज स्वाति। तो अब यहाँ पे ये जो तीनों टाइप के हमारे पास वेरिएबल्स बने हुए हैं, यहाँ पे ए के अंदर कैसा डेटा है, तो ए के अंदर इंटीजर टाइप का डेटा है, यहाँ पे अगर 2.5 देखें तो फ्लोटिंग पॉइंट है, और सी जो है हमारा इसमें क्या है, तो सी में जो वैल्यू है that is the स्ट्रिंग वैल्यू, राइट। तो अब हम लोग ने अलग-अलग वेरिएबल बनाया और अलग-अलग वेरिएबल में अलग-अलग डेटा टाइप्स को हमने यहाँ पे डाला। अब लेट्स सपोज अगर मैं प्रिंट करवाना चाहती हूँ एक ही लाइन में a comma b comma c को, तो यहाँ पे ये सारी वैल्यूज जो हमने डाली थी वो इजीली प्रिंट यहाँ पे हो जाएगा, राइट। अब लेट्स सपोज यहाँ पे आपको चेक करना है किसी भी, अ, लाइक वेरिएबल का कि अभी तक आपने जितने भी वेरिएबल बनाए, तो यहाँ तक अगर हम लोग देखें तो एक्स ए बी सी तो हमने यहाँ तक चार वेरिएबल्स बना चुके हैं। अब मान लो कि यहाँ पे मैं एक और वेरिएबल बना लेती हूँ y equals to let's suppose इसका मैं नाम रख देती हूँ, अ, let's say we are learning Python. तो यहाँ पे मैं एक और स्ट्रिंग बना ली वी आर लर्निंग Python नाम से। अब मैं यहाँ पे प्रिंट कर लेती हूँ वाई को, तो यहाँ पे वाई हमारा प्रिंट हो गया। अब देखो जब आपकी जो जुपिटर नोटबुक है ना, यहाँ पे जैसे हमारे पास में कॉलेज की एक नोटबुक होती थी, जब हम कॉलेज जाते थे एक नोटबुक यूज़ करते थे हम लोग, जहाँ पे बेसिकली एक रजिस्टर की तरह हम एक नोटबुक को यूज़ करते थे, जहाँ पे हमारे पास कुछ पेजेस होते थे जिसमें हम लोग अपना नोट्स बनाते थे। तो ठीक इसी तरीके से हमारी जुपिटर नोटबुक है। अब मेरे को इस जुपिटर नोटबुक में हो सकता है बहुत लंबी चली जाए, अब मेरे को चेक करना है कि कितने वेरिएबल्स मैंने अब तक बनाए हैं, उसके अंदर क्या-क्या तरीके का डेटा टाइप है और क्या वैल्यू है। अगर आपको वो चेक करना है तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, अपने code में जाएंगे और आप अपने code में जाके यहाँ पे लिख सकते हैं परसेंट हुज करके, और जैसे ही आप इसको रन करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि क्या-क्या वेरिएबल्स आपके पास अब तक आपने बना लिए हैं। तो अभी तक आपकी मेमोरी लोकेशन में क्या-क्या वेरिएबल है, A B C X Y नाम का वेरिएबल है, ए के अंदर इंटीजर, अब देखो यहाँ पे टाइप भी पता चल जा रहा है, ए के अंदर वैल्यू है टेन और इसका टाइप है इंटीजर, बी के अंदर वैल्यू है टू पॉइंट फाइव, इसका टाइप है फ्लोट, सी के अंदर वैल्यू है स्वाति, इसका टाइप है स्ट्रिंग, एस टी स्ट्रिंग को यहाँ पे शॉर्ट में एस टी आर लिखा जाता है Python के अंदर। तो इस तरीके से हम लोगों को यहाँ पे परसेंट हुज की मदद से पता चल जाता है कि क्या कुछ चीज़ें जो है अभी तक आपके पास वेरिएबल्स में वैल्यूज अवेलेबल हैं। अब जैसा कि हम लोगों ने देखा था कि नाम हम जब रखते हैं तो उसके लिए कुछ रूल्स भी होता है, तो एक एक करके हम लोग सारे रूल्स को यहाँ पे डिटेल में थोड़ा सा अंडरस्टैंड करते हैं कि ये रूल्स आखिर क्या कहते हैं। तो पहला रूल ये बोलता है a variable name must start with a letter या फिर अंडरस्कोर से शुरू हो सकता है। जैसे कि मैं इसको एक काम करती हूँ, हेडिंग के फॉर्मेट में दे देती हूँ। सबसे पहला हम रूल नंबर वन पढ़ रहे हैं। अब रूल नंबर वन में कोई भी वेरिएबल, जैसे मैं अभी आपने देखा कि ए बी सी ये सारे वेरिएबल्स हमने बनाए, तो ये क्या था, ए बी सी, ये सारे लेटर्स ही तो थे, राइट। ये जो हमारे पास यहाँ पे ये ए बी सी है, ये क्या है, ये लेटर्स ही है। अब क्या कोई वेरिएबल को अगर मैं लेट्स सपोज यहाँ पे बनाना चाहती हूँ, तो अब हम लोग के मन में ये सवाल आता है कि क्या हम लोग वेरिएबल का नाम ये रख सकते हैं क्या, एप्पल नाम से मैं एक वेरिएबल बना दी, इसके अंदर वैल्यू डाल दी ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी थ्री और इसके अंदर मैं जाके प्रिंट कर देती हूँ एप्पल को। तो यस, आप यहाँ पे वेरिएबल का नाम जो है, चाहे आप एक कैरेक्टर रखना चाहते हो तो आप एबीसी कुछ भी कैरेक्टर रखो, या आप एक पूरा वर्ड रखना चाहते हो तो वो भी आप रख सकते हो। मैम मैं क्या दो तीन वर्ड रख सकते हैं क्या हम लोग नाम? तो इसको भी करके देख लेते हैं। जैसे मान लो मैं एक वेरिएबल का नाम रख रही हूँ एप्पल स्पेस बॉक्स, ठीक है, इसके अंदर मैं वैल्यू डाल दी 2.3। अब मैं यहाँ पे जाके प्रिंट कराऊंगी एप्पल और यहाँ पे कराऊंगी बॉक्स को, तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एरर आ गया। तो कभी भी इस बात का ध्यान रखना है, जब भी आप कोई वेरिएबल का नाम बनाते हैं तो एप्पल और बॉक्स इसके बीच में आ गया स्पेस, तो कभी भी हमें स्पेस नहीं देना है, उस स्पेस की जगह हम लोगों को क्या देना होता है, अंडरस्कोर, राइट, अंडरस्कोर का साइन देना होता है। अब मैं इस चीज को अगर जाके यहाँ पे रन करूँ तो यहाँ पे एप्पल अंडरस्कोर बॉक्स कर देते हैं, रन करते हैं, तो ये यहाँ पे अलाउ हो जाएगा 2.3, राइट, ओके। अब यहाँ पे हम लोग कोई भी वेरिएबल का अगर नाम रख रहे हैं तो वो लेटर से भी शुरू हो सकता है, एक वर्ड का भी हो सकता है, दो वर्ड का भी हो सकता है। लेकिन आप अगर इसको चाहें तो आप अंडरस्कोर, जैसे मैं मान लो कोई एक वेरिएबल है उसका नाम मैं सिर्फ अंडरस्कोर रखूं और underscore equal to let suppose मान लो मैं 5 रख देती हूँ और मैं यहाँ पे जाके प्रिंट कर लेती हूँ अंडरस्कोर को, तो let me just write it here, यहाँ पे हम लोगों को प्रिंट करना है अंडरस्कोर को। तो जैसे ही मैं यहाँ पे प्रिंट कर रही हूँ अंडरस्कोर, तो देखिए इसके अंदर वैल्यू आ गई है 5। तो आप अंडरस्कोर नाम से भी कोई एक वेरिएबल बना सकते हैं, या अगर आप चाहें कोई, लेकिन आपका जो वेरिएबल है ना वो अंडरस्कोर के साथ शुरू होना चाहिए। जैसे देखो अंडरस्कोर मान लो मैं बना लेती हूँ एक वेरिएबल z इक्वल्स टू, इसके अंदर हम लोग लेट्स से वैल्यू दे देते हैं 6.3। अब मैं जाके यहाँ पे प्रिंट करके देखूं अंडरस्कोर z को, तो यहाँ पे मेरा 6.3 आ जाएगा। तो आप यहाँ पे अंडरस्कोर जो होता है, दो अगर आप यहाँ पे शब्द यूज करना चाहते हैं वेरिएबल के नाम में, जैसे मैंने यहाँ किया एप्पल और बॉक्स, तो इसको जोड़ने के लिए आपको अंडरस्कोर लिखना पड़ेगा। आप चाहें तो अंडरस्कोर सिर्फ नाम से भी एक वेरिएबल बना सकते हैं उसका सिंबल लगा के। आप चाहें तो अंडरस्कोर जेड नाम से भी या कोई भी आप यहाँ पे लेटर जो है उसको यूज कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पे ऐसा कुछ वेरिएबल बना दूं, let's suppose M N P underscore, इस नाम से मैं एक वेरिएबल बना दूं और इसकी वैल्यू लेट्स सपोज मैं रख देती हूँ 2, और यहाँ पे मैं जाके प्रिंट करवा लेती हूँ एम एन पी अंडरस्कोर, तो भी ये वैल्यू आपकी ले लेगा। तो आप वेरिएबल्स के नाम में अंडरस्कोर का भरपूर यूज कर सकते हैं, राइट। ये था हमारा पहला रूल। अब दूसरा रूल है ये जो ये बोलता है कि आपका वेरिएबल का नाम ना कभी भी नंबर के साथ शुरू नहीं होना चाहिए। तो इसको भी अब हम लोग समझ लेते हैं, इसको हेडिंग के फॉर्मेट में लिख लेते हैं। A variable name can not start with a number. अब जैसे मान लो मैं यहाँ पे एक नंबर ले लेती हूँ 1 नाम का, यही मैं मान लो वेरिएबल का नाम रखती हूँ और इसके अंदर मैं वैल्यू डाल देती हूँ 23। अब मैं जाके अगर प्रिंट करूंगी 1 को तो यहाँ मेरे को आ जाएगा एरर। एरर क्या आ जाएगा? एरर में यहाँ पे ये बोलेगा, देखो मैंने आप लोगों को बताया था, जैसे मान लेते हैं यहाँ पे x इक्वल टू फाइव, इसका मतलब क्या होता है अगर ये लिखा है तो इसका मतलब होता है कि 5 जो है ये आपका इंटीजर टाइप का डेटा है, इसको आप क्या कर रहे हैं x नाम के वेरिएबल के अंदर असाइन कर रहे हैं, राइट। लेकिन यही चीज अगर मैं लिख दूं अगर x is double equal to five, इसका मतलब क्या होगा कि आप बराबर करने की कोशिश कर रहे हैं, राइट।
आमतौर पे क्या होता है, जब हम लोग नॉर्मल मैथ्स पढ़ते हैं तो इक्वल टू मतलब हम क्या समझते हैं कि ये तो बराबर है, लेकिन Python में इस एक बार अगर आप इक्वल टू लगाते हैं इसका मतलब आप फाइव को एक्स के अंदर असाइन कर रहे हैं, और अगर आप दो बार इक्वल टू लगा रहे हैं इसका मतलब आप एक्स की वैल्यू जो है वो फाइव के बराबर कर रहे हैं। जैसे five is double equal to five, ये अगर मैं लिखूंगी तो ये पॉसिबल होगा। जैसे यहाँ पे one equal to twenty three जैसे मैंने लिखा तो यहाँ पे मेरे पास एरर आ गया, सिंटेक्स एरर, और ये आपको सजेशन देने लग गया कि कहीं आपने एक इक्वल टू लगाया, कहीं आप दो इक्वल टू नहीं तो नहीं लगाना चाह रहे। जैसे ही अब मैं इसको दो बार इक्वल टू लगाऊंगी ना, देखो यहाँ पे देखिएगा, अगर मैं सेम चीज में one double equal to twenty three और मैं यहाँ पे जाके प्रिंट करूंगी वन को, तो अब इसकी वैल्यू मेरे को यहाँ पे वन दिखाएगा। इसका मतलब डबल बार जो हम लोग इक्वल टू लगाते हैं इसका मतलब ये हो रहा है कि आप वन जो है यहाँ पे इसमें ट्वेंटी थ्री आप यहाँ पे जो डाल रहे हैं, राइट, तो यहाँ पे जो वैल्यू मिलेगी आपको ये सेम आपको यहाँ पे वन मिल जाएगा। तो जो डबल इक्वल टू है और सिंगल इक्वल टू है इसके बीच में फर्क होता है। सिंगल इक्वल टू मतलब असाइन करना और डबल इक्वल टू मतलब उसके बराबर आप उसको शो करना चाह रहे हैं, राइट। तो ये बेसिकली एक सिंपल सा फैक्ट है यहाँ पे। अब अगर मैं कोई भी नाम, जैसे मान लो यहाँ पे लिखा है वन, अगर मैं वन अंडरस्कोर लगा के कोई चीज लिखूं, जैसे one underscore apple equal to twenty three लिख देती हूँ, टू वन थ्री। अब मैं यहाँ पे जाके इसको प्रिंट करती हूँ, print, so I am writing here print और प्रिंट वन अंडरस्कोर एप्पल, तो क्या ये प्रिंट होगा? तो यहाँ पे आपको एरर शो कर देगा, क्योंकि आप कभी भी कोई भी वेरिएबल का नाम किसी भी नंबर के साथ शुरू नहीं कर सकते, राइट। तो ये चीज़ आपको थोड़ी सी पता होनी चाहिए कि ये चीज़ आप नहीं अप्लाई कर सकते। हाँ, लेकिन अगर ये करना चाहते हो, एप्पल पहले लिख दो, फिर अंडरस्कोर लगा के वन लिख दो और इसके बाद अगर कुछ भी वैल्यू यहाँ पे दे दो, तो ये चीज़ आपके लिए प्रॉपरली पॉसिबल है। हमेशा याद रखिएगा कि कभी भी आप Python में वेरिएबल बनाएं तो उसकी वेरिएबल का नाम बनाएं तो उसकी शुरुआत कभी भी नंबर के साथ नहीं होनी चाहिए। ये बोलता है हमारा rule number two. I hope कि यहाँ तक समझ में आ रहा होगा। अब आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं rule number three. Rule number three क्या बोलता है कि एक वेरिएबल के नाम में ना आप अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर्स रख सकते हैं और साथ में आप अंडरस्कोर भी रख सकते हैं। जैसे यहाँ पे अगर मैं जाऊं और इसको मैं हेडिंग के फॉर्मेट में पहले लिख लेती हूँ, ऑल राइट, तो देखो अल्फा न्यूमेरिक आप रख सकते हो। जैसे मैं मान लो यहाँ पे A B C one two three M N M P ऐसा कुछ नाम से लेट सपोज मैं वेरिएबल का नाम बना देती हूँ और इसी वेरिएबल का नाम जो है इसको मैं जाके यहाँ पे प्रिंट कर देती हूँ, A B C one two three N M N M P. अब इसको मैं रन करूंगी तो ऐसा वेरिएबल का नाम आप ज़रूर रख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप अपने वेरिएबल के नाम में ए से जेड तक अल्फ़ाबेट यूज़ कर सकते हो, जीरो से नाइन तक नंबर्स यूज़ कर सकते हो और अंडरस्कोर का आप यहाँ पे सिंपली यूज़ कर सकते हैं। अब अगर मैं कुछ ऐसा नाम रखना चाहती हूँ, जैसे मान लीजिए let suppose A B C One two three four five six seven eight nine इस तरीके का अगर मैं कुछ वेरिएबल का नाम रखना चाहती हूँ और इसके अंदर लेट्स सपोज वैल्यू में डाल देती हूँ वन, और मैं जाके अब इस वेरिएबल का नाम अगर प्रिंट करती हूँ, so let me just copy that. वैसे इतना कॉम्प्लिकेटेड ऐसा नाम कोई नहीं रखता, और मैं इसको रन कर दूँ तो here you are getting the value. बस अभी मैं आपको रूल समझा रही हूँ, राइट। अब कुछ लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा कि मैम ये तो समझ गए ए से जेड तक यूज़ कर सकते हैं, जीरो से नाइन तक, और अंडरस्कोर तो देख ही लिया। अब मैम मेरा मन करता है ना कि कीबोर्ड में ना बहुत सारे सिम्बॉल्स दिए होते हैं, जैसे कि डॉलर का, हैश का, एट द रेट का, तो ये सब नाम नहीं रख सकता क्या मैं अपने वेरिएबल्स का? तो इसको भी करके देख लेते हैं। मान लेते हैं कि यहाँ पे मैं एक वेरिएबल का नाम रख रही हूँ जिसका नाम है and dollar at the rate. इसके अंदर लेट्स सपोज मैं वैल्यू डाल देती हूँ ट्वेंटी फोर। अब मैं जाके प्रिंट करती हूँ मेरे इस वेरिएबल के नाम को and dollar at the rate को, तो अब मुझे यहाँ पे मिल जाएगा एरर। तो कभी भी आप जब भी वेरिएबल का नाम बनाएं तो आप ए से जेड तक कुछ भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं कैरेक्टर्स को, नंबर भी आप कुछ भी डाल सकते हैं, लेकिन कोई भी सिंबल का आप यहाँ पे यूज नहीं कर सकते। सिंबल में सिर्फ एक ही चीज पॉसिबल होती है, वो होता है अंडरस्कोर। अंडरस्कोर में को आप वेरिएबल की जो होती है डेफिनेशन वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो सिर्फ और सिर्फ कौन सा सिंबल एप्लीकेबल होता है वेरिएबल के नाम के लिए, तो वो है अंडरस्कोर। बाकी आप कोई भी अल्फाबेट, सॉरी, कोई भी सिंबल अगर आप यूज करते हैं तो उस हिसाब से आप वेरिएबल का नाम नहीं बना सकते, आपको सिंटेक्स एरर दे देगा, राइट। क्लियर है रूल नंबर थ्री। अब देखते हैं हम लोग रूल नंबर फोर क्या बोलता है। रूल नंबर फोर बोलता है a variable name are case sensitive. ये तो हमने डिस्कस भी किया था, इसको पर आप प्रैक्टिकल में करके देखते हैं। उस समय सिर्फ हमने थोड़ा सा थ्योरेटिकल देखा था। अब रूल नंबर फोर क्या बोलता है? रूल नंबर फोर ये बोलता है कि वेरिएबल्स का नाम केस सेंसिटिव होता है। जैसे मान लो एक वेरिएबल है एज नाम का, इसकी वैल्यू है ट्वेंटी थ्री। एक वेरिएबल है एज नाम का जिसमें ए जो है वो कैपिटल है, इसमें वैल्यू डाल दी ट्वेंटी फाइव। अब एक नाम है एज जिसमें मैं वैल्यू डाल देती हूँ मान लो ट्वेंटी सिक्स। अब एक है ए नाम से वेरिएबल, इसके अंदर लेट्स सपोज मैं वैल्यू डाल दी थर्टी टू। अब मैं इन तीनों को जाके अगर रन करके देखूं और मैं इन तीनों को जाके प्रिंट करूं तो मैं प्रिंट कर लेती हूँ एज, देन मैं यहाँ पे प्रिंट कर लेती हूँ, लेट्स सपोज पहले मैं एज प्रिंट करके ही आपको दिखाती हूँ। अब मैं जैसे ही इसको प्रिंट करूंगी तो आपको यहाँ पे ट्वेंटी थ्री ही मिलेगा। अगर मैं इस चीज़ को बदल देती हूँ, लेट्स सपोज मैं एज इसको प्रिंट करती हूँ तो वैल्यू ट्वेंटी फाइव मिलेगी। इसका मतलब हमारे लिए आम भाषा में तो ये सभी एज ही लिखा हुआ है, लेकिन Python के लिए ये चीज़ कंप्लीटली डिफरेंट है, राइट। Python के लिए ये वाला वेरिएबल और ये वाला वेरिएबल अलग है, क्योंकि इसमें केस सेंसिटिविटी आ जाती है, इसमें सारी चीज़ स्मॉल में है और इसमें एक लेटर जो है आपका वो कैपिटल में है। तो Python केस सेंसिटिव होता है, वेरिएबल्स के नाम भी केस सेंसिटिव होते हैं, राइट। तो यहाँ पे हमने first, second, third, fourth rule देख लिया। फिफ्थ वाला वाला रूल मैं थोड़े ही देर में आपको समझाऊंगी। और इसके पहले मैं आपको एक चीज़ और बताने वाली हूँ, वो है डेटा टाइप्स इन Python. थोड़ा सा पहले हम लोग डेटा टाइप्स को समझते हैं फिफ्थ रूल को स्टार्ट करने के पहले। तो मैं यहाँ लिखती हूँ डेटा टाइप्स इन Python.
तो अब यहाँ पे let me just write that here, थोड़ा हम लोग डेटा टाइप्स को डिस्कस करते हैं। जैसे मान लो एक ए नाम का वेरिएबल है, इसके अंदर मैं इंटीजर टाइप का डेटा डाल दे रही हूँ टू, बी के अंदर मैंने डाल दिया लेट्स से वन पॉइंट फाइव, सी नाम के वेरिएबल के अंदर मैं एक स्ट्रिंग टाइप का डेटा डाल देती हूँ जिसके अंदर मैं लिख देती हूँ let's say my name is Swati. Okay, अब मैं यहाँ पे मैं प्रिंट करना चाहती हूँ ए को, तो मैं यहाँ पे प्रिंट सिंपली ए को कर लूँगी। अब मेरे को ये भी देखना है कि ए के अंदर जो डेटा है वो किस टाइप का डेटा है, तो इसके लिए आप यहाँ पे यूज़ करेंगे प्रिंट। अब मैं प्रिंट क्या करना चाहती हूँ कि ए के अंदर कौन से टाइप का डेटा है, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगी टाइप ए, और जैसे ही मैं यहाँ पे टाइप ए लिखूंगी यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि ये इंटीजर क्लास का डेटा आपके पास में है। अगर मेरे को बी का यहाँ पे चेक करना है कि बी के अंदर किस टाइप का डेटा है, तो मैं यहाँ पे लिखूंगी टाइप, और अगर आप सिंपल प्रिंट कराना चाहते हो तो प्रिंट भी करा सकते हो, अगर ऐसे भी लिखोगे टाइप तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा फ्लोट कि जो बी है 1.5 इसके अंदर फ्लोटिंग पॉइंट डेटा है। तो कभी भी किसी भी वेरिएबल को अगर चेकआउट करना है, जैसे कि मैं मान लो एक वेरिएबल बनाती हूँ लेट्स से वी नाम से, और इसके अंदर मैं दे देती हूँ टू प्लस थ्री जे, तो ये किस टाइप का वेरिएबल होगा, मैं प्रिंट करवा लेती हूँ वी को, और अब मेरे को देखना है कि कौन से टाइप का वेरिएबल है, मतलब इसका क्लास क्या है, तो मैं यहाँ पे जाके लिख सकती हूँ, let me just write that, यहाँ पे मैं जाके लिख सकती हूँ प्रिंट, और मैं यहाँ पे इसका टाइप भी देखना चाहती हूँ तो मैं लिख देती हूँ टाइप, और वी जो है इस वेरिएबल का मैं टाइप भी देखना चाहती हूँ। अब मैं जैसे ही इसको रन करूंगी तो ये आपको बता देगा कि जो वी है आपका जिसके अंदर वैल्यू है टू प्लस थ्री जे, ये जो डेटा टाइप है ये है कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स नंबर वाला, राइट। तो इस तरीके से आप यहाँ पे टाइप जो होता है इसका यूज आसानी से कर सकते हैं। लेकिन अभी तक ना मैम हमने एक ही चीज यहाँ पे देखी है, जैसे मान लो ये ए नाम का वेरिएबल है, इसके अंदर टू है। अब मैं मैम इसी ए नाम के वेरिएबल में ना मैं टू थ्री फोर फाइव सब कुछ एक साथ अगर हम रखना चाहें तो क्या ये हो पाएगा? तो अगर आप किसी एक ही वेरिएबल में मल्टीपल वैल्यूज को स्टोर करना चाहते हैं, उसके लिए हमारे पास जो डेटा टाइप होता है, चार तरीके के डेटा टाइप्स होते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं लिस्ट, टपल, सेट और डिक्शनरी। तो अभी मैं आपको यहाँ पे बस ब्रीफ बता रही हूँ, लिस्ट को अलग से मैं पढ़ाऊंगी, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं ये सारे, लिस्ट, टपल, सेट, डिक्शनरी, इसकी मैं अलग से एक एक लेक्चर अलग से इसको पढ़ा के आपकी क्लास लूंगी। अभी हम लोगों को बस इतना समझना है कि अगर मेरे पास कोई एक वेरिएबल है, उसी वेरिएबल के अंदर मेरे को मल्टीपल वैल्यूज को अगर स्टोर कराना है, उसके लिए हम किस किस का यूज कर सकते हैं, लिस्ट का, टपल का, सेट का और डिक्शनरी का। लिस्ट को हम लोग दिखाते हैं स्क्वायर ब्रैकेट से, टपल को हम लोग दिखाते हैं पैरेंथेसिस से, सेट को हम लोग दिखाते हैं करली ब्रेसेस से, और डिक्शनरी को भी हम लोग दिखाते हैं करली ब्रेसेस से रिप्रेजेंट करते हैं। तो मैं इसको पढ़ाऊंगी आपको आगे, लेकिन अभी मैं आपको बस थोड़ा सा बेसिक बता रही हूँ यहाँ पे।
जैसे मान लो मैं यहाँ पे एक नम नाम का वेरिएबल बना रही हूँ और इसके अंदर मैं एक लिस्ट बना रही हूँ। लिस्ट को हम लोग दिखाते हैं स्क्वायर ब्रैकेट से। अब इसके अंदर मैं वैल्यू रख देती हूँ, मान लो 23, 24, 25, 26। अब मैं इसको जाके अगर यहाँ मैं प्रिंट करूँ, मैं यहाँ जाके सिंपली प्रिंट कर देती हूँ इस नम के वेरिएबल को। और अगर मेरे को टाइप भी देखना है कि ये जो नम है ये कौन से टाइप का बेसिकली वेरिएबल है, इसके अंदर क्या डेटा है, तो मैं टाइप लिख देती हूँ। तो जैसे ही आप इसको रन करेंगे आपको यहाँ पे मिल जाएगा कि ये जो है लिस्ट टाइप का आपके पास में डेटा जो है यहाँ पे अवेलेबल है। और लिस्ट में हम लोग क्या कर सकते हैं, कितनी भी वैल्यूज को यहाँ पे एक साथ एक ही वेरिएबल में नम नाम का एक ही वेरिएबल और उसी के अंदर वैल्यूज इतनी सारी अवेलेबल है 23, 24, 25, 26, राइट। और टपल सेट डिक्शनरी, इसको भी मैं आपको बहुत डिटेल में पढ़ाऊंगी, बट थोड़ा आगे चल के, राइट, थोड़ा सा सब्र पेशेंस करना, सब पढ़ेंगे हम लोग। तो ये होता है बेसिकली टाइप्स ऑफ डेटा। अब यहाँ पे एक और टाइप का डेटा होता है जो मैं आपको यहाँ पे जब मैं इसमें पढ़ा रही थी, आपको थ्योरी में बता रही थी, तो यहाँ पे मैंने बोला था ये जो ट्रू फॉल्स लिखा है, ये जो डेटा ये बुलियन टाइप का डेटा होता है, राइट। इसको भी अब हम लोग क्या करते हैं, प्रैक्टिकल यहाँ पे Python में code करके इसको समझते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं बुलियन डेटा की बात करूँ, जैसे मान लो मैं यहाँ पे बना देती हूँ नम वन नाम से मैं एक वेरिएबल बना रही हूँ और इसके अंदर मैं वैल्यू रख रही हूँ ट्रू, ठीक है। अब मैं जाके अगर प्रिंट करके देखूँ ना, प्रिंट करके देखूँ टाइप, ये जो नम वन मेरा वेरिएबल है इसका टाइप क्या है, इसको अब मैं, मैं जैसे ही जाके प्रिंट करूंगी ये मुझे पता चल जाएगा कि ये जो बुलियन टाइप का डेटा है। तो बुलियन डेटा जो होता है हमारे पास उसमें दो ही वैल्यूज होती है, या तो सच होता है या तो बेसिकली झूठ होता है, फॉल्स होता है, राइट। इसको let's say मैं अगर जाके यहाँ पे let me just write that again here, वो हट चुका है, let me write that again. So यहाँ पे हम लोग फिर से इसको री रीराइट कर लेते हैं। जैसे ए नाम का वेरिएबल है या हमने नम वन रखा था, नम वन इक्वल्स टू इसके अंदर लिखा है ट्रू, और मैं यहाँ पे जाके प्रिंट कर देती हूँ कि मेरे को जानना है टाइप, टाइप नम वन का, तो आप यहाँ देख सकते हैं बुलियन, राइट। इसी तरीके से आपका दो ही वैल्यू होती है, ट्रू होता है या तो फॉल्स होता है, या तो सच या तो झूठ। अब इसको आप जैसे ही जाके यहाँ पे let's say इसका नाम मैं बदल देती हूँ, नम वन की जगह नम एन यू वन कर देती हूँ और इसको एन यू वन. अब रन करोगे तो इसका टाइप मिलेगा बुलियन। तो अभी तक हमने देखा डेटा टाइप्स के बारे में कौन कौन से होते हैं। इंटीजर टाइप का डेटा टाइप होता है, फ्लोटिंग पॉइंट हमने देखा, स्ट्रिंग हमने देखा, हमने देखा कॉम्प्लेक्स नंबर, हमने देखा लिस्ट को, और हमने देखा यहाँ पे बुलियन टाइप के डेटा को, राइट। तो ये सारे के सारे डेटा Python के अंदर इजीली अवेलेबल होते हैं। ओके, क्लियर है यहाँ तक, समझ में आ रहा है आपको कॉन्सेप्ट? अब लास्ट वाला जो एक रूल बचा हुआ था, ये वाला रूल, ठीक है, कि a a variable name can not be any of the Python keywords. इसको भी समझ लेते हैं। अब देखो यहाँ पे अभी तक मैं अगर कीवर्ड्स की बात करूँ तो क्या-क्या कीवर्ड्स हम लोग को पता है। प्रिंट जो है इतने देर से हम लोग यूज कर रहे हैं, तो प्रिंट एक ऐसा कीवर्ड है जो Python में पहले से बना बनाया है। अब इसी प्रिंट नाम से अगर कोई मैं वेरिएबल बना दूं तो यहाँ पे एरर आ जाएगा। अगर मान लो यहाँ पे लिस्ट जो है, ठीक है, या फिर अगर मैं बोलूँ बुलियन, या फिर यहाँ पे अगर हम लोग देखें और कीवर्ड्स तो यहाँ पे इंटीजर, ठीक है, ये पहले से Python के अंदर बना हुआ कीवर्ड है, तो मैं इसी नाम का वेरिएबल नहीं बना सकती। मैं आपको ये शो करके दिखाती हूँ। तो उसको मैं हेडिंग के फॉर्मेट में पहले लिख देती हूँ। अब यहाँ पे इसको शो अगर मैं करूँ तो जैसे मान लो मेरा एक वेरिएबल है, इसका मैं नाम रख देती हूँ प्रिंट इक्वल्स टू, इसके अंदर वैल्यू डाल देती हूँ 14। अब मैं जाके इसी चीज़ को प्रिंट अगर कराऊँ, प्रिंट प्रिंट, तो यहाँ पे मेरा यहाँ पे एरर आ जाएगा और यहाँ पे एरर आएगा कि आपका इंटीजर ऑब्जेक्ट नॉट कॉलेबल है। इसी तरीके से अगर मैं इंट नाम का वेरिएबल बना देती हूँ और इसके अंदर वैल्यू डाल देती हूँ 2 और मैं जाके यहाँ पे प्रिंट कराती हूँ इंट को, तो इंट एक ऐसा कीवर्ड है जो Python में पहले से बना बनाया है। ये देखो क्लास इंट, ये पहले से उसके अंदर एक कीवर्ड बना हुआ है, उस नाम का वेरिएबल मैं नहीं बना सकती, मेरे को यहाँ पे एरर आ जाएगा, राइट। तो ये वाला रूल हमें समझना था। आज हम लोगों ने पांचों Python में नाम कैसे रखते हैं, वेरिएबल्स कैसे क्रिएट करते हैं, क्या रूल्स होता है और डेटा टाइप्स क्या होते हैं, इन सब की प्रैक्टिस हमने कर ली। अब चलते हैं सॉल्व करते हैं कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस, ताकि हमको समझ में आए कि आज की क्लास में जितना हमने पढ़ा था अब हमसे क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं क्या। तो चलिए सॉल्व करते हैं कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस। ऑल राइट, तो प्रैक्टिस क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, Imagine you are working on a customer management system and you have the first name and last name of a customer stored as a separate variable. You are developing a customer management system for a retail store. In your database, you have the first name and the last name of a customer stored as a separate variable. ठीक है, तो क्या बोल रहा है ये क्वेश्चन? सबसे पहले ये बोल रहा है आप इमेजिन करो कि आप एक कस्टमर मैनेजमेंट सिस्टम को बना रहे हैं जिसमें आपके पास कस्टमर का जो नाम है, कस्टमर का फर्स्ट नेम है आपके पास और कस्टमर का लास्ट नेम आपके पास है। ठीक है, ये जो आप बना रहे हैं कस्टमर मैनेजमेंट सिस्टम किसी एक रिटेल स्टोर के लिए बना रहे हैं। अब आपके पास ना फर्स्ट नेम एक अलग वेरिएबल में है, जैसे मान लो ये वेरिएबल 1 है, और लास्ट नेम एक अलग वेरिएबल में, मान लो ये वेरिएबल 2 है। ठीक है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे पहला नाम फर्स्ट नेम जो है कस्टमर का वो है जॉन, तो यहाँ पे ये स्टोर है फर्स्ट नेम नाम से वेरिएबल में और उसका सरनेम है डो। ठीक है, तो वो स्टोर है लास्ट नेम में। अब आपको क्या करना है, अब आपको इन दोनों को जॉन डो जो अलग-अलग वेरिएबल्स हैं इन दोनों नाम को आपको एक साथ जोड़ के लिखना है जॉन डो। ठीक है, तो आपके पास यहाँ पे एक वेरिएबल है जिसका नाम है फर्स्ट नेम फर्स्ट नेम, इसके अंदर क्या वैल्यू है? इसके अंदर वैल्यू है जॉन, एक स्ट्रिंग वैल्यू। और आपके पास एक और नाम है जिसका, एक और वेरिएबल है जिसका नाम है लास्ट नेम, इसके अंदर क्या वैल्यू है? इसके अंदर वैल्यू है डो। अब आपका जो आउटपुट होना चाहिए वो ऐसा दिखना चाहिए कि ये जो जॉन और डो है, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम एक साथ आना चाहिए। तो अब इसको कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे लिखेंगे कि हमको जो चीज़ क्वेश्चन में दी हुई है, क्या दिया है, वेरिएबल का नाम। पहला वेरिएबल हमारे पास दिया है फर्स्ट नेम नाम से, इसके अंदर वैल्यू है जॉन। दूसरा वेरिएबल जो है हमारे पास यहाँ पे दिया हुआ है उसका नाम है लास्ट नेम, और लास्ट नेम इसके अंदर वैल्यू क्या है, तो इसके अंदर वैल्यू है Doe, D O E, John Doe, ठीक है। यहाँ पे मैं जे कैपिटल है। अब मेरे को जो रिजल्ट बनाना है, मेरे को ये जॉन और डो दोनों को एक साथ जोड़ के यहाँ पे लिखना है। तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, तो इसके लिए मैं क्या करती हूँ, एक फुल नेम नाम से मैं एक वेरिएबल बना रही हूँ और इसके अंदर इन दोनों को, जॉन और डो को एक साथ मेरे को चाहिए, तो मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ फर्स्ट नेम प्लस, मैं यहाँ पे लिखूंगी फर्स्ट नेम, फर्स्ट नेम और मैं इसके साथ लगाऊंगी प्लस और इसके बाद मैं यहाँ पे लिखूंगी लास्ट नेम, ठीक है। अब मैं क्या करती हूँ, प्रिंट करवा लेती हूँ इस फुल नेम को, फुल अंडरस्कोर नेम। तो यहाँ पे अब जैसे ही मैं प्रिंट कर रही हूँ तो जॉन डो आ तो रहा है, लेकिन ये बहुत चिपक गया आपस में, राइट। समझ ही नहीं आ रहा है कि जॉन एक अलग, उसका फर्स्ट नाम जॉन है और लास्ट सरनेम उसका डो है। तो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, स्ट्रिंग में जॉन और डो के बीच में मेरे को स्पेस चाहिए, तो प्लस मैं लिख देती हूँ, यहाँ पे स्पेस दे देती हूँ एक, और फिर इसके बाद मैं लगा देती हूँ प्लस। तो बेसिकली इसको बोलते हैं स्ट्रिंग कॉन्कैटिनेशन। आपके पास एक वेरिएबल में जॉन था, दूसरे में डो, आपको इन दोनों को प्लस अगर करके आप लिखना चाहते हैं तो मैंने यहाँ पे एक फुल नेम नाम से वेरिएबल बनाया और इसके अंदर जॉन प्लस थोड़ा सा स्पेस और फिर उसके बाद में डो। अब देखते हैं इसको रन करके कि अब क्या रिजल्ट मिलता है। अब अगर हम लोग इसको रन करके देखेंगे तो हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। अब ये जो फुल नेम नाम से वेरिएबल है मेरा, इसके अंदर जॉन डो एक साथ आ चुका है, राइट। तो क्वेश्चन क्या था कि जॉन और डो अलग अलग हैं, तुमको ऐसा करना है कि दोनों को जोड़ के एक वेरिएबल बनाना है। तो आपने दोनों को जोड़ा और जोड़ के एक वेरिएबल बना दिया जॉन डो नाम से। तो बहुत सिंपल सा एक बेसिक क्वेश्चन वन था। अब सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। क्या बोल रहा है इस क्वेश्चन में, you have a variable x with the value five, ठीक है। आपके पास में एक वेरिएबल है एक्स जिसकी वैल्यू है फाइव। अब आपको इसी एक्स में जो पहले से इसके अंदर वैल्यू फाइव है, अब आपको फाइव की जगह इसमें टेन असाइन कराना है, तो आप कैसे कराएंगे, राइट। ये हमारा क्वेश्चन है। अब इसको कैसे सॉल्व करना है, तो बहुत आसान है। हमारे पास एक वेरिएबल है एक्स नाम का, इसके अंदर वैल्यू है फाइव। अब मेरे को फाइव हटाना है और टेन डालना है, तो आप सिंपल सा चीज कर सकते हो, एक्स के अंदर इक्वल टू डाल दो टेन। अब आप जाके प्रिंट करोगे ना एक्स को, मैं यहाँ पे दोनों जगह प्रिंट करके दिखाती हूँ।
प्रिंट एक्स तो पहले आप एक्स को प्रिंट करते तो वैल्यू फाइव मिलती, लेकिन अब आपने एक्स के अंदर जैसे मान लो टेन डाल दिया है तो अब आपको एक्स के अंदर वैल्यू टेन ही मिलेगी। तो यहाँ पे होता क्या है, जब आपके पास एक मेमोरी ब्लॉक होता है, ठीक है, जैसे मान लो ये एक मेमोरी ब्लॉक है, यहाँ पे एक्स की वैल्यू थी फाइव अब आप क्या कर रहे हैं, पहले तो था, पहले से फाइव था, अब आपको टेन डालना है ना तो कुछ नहीं करना है, एक्स इक्वल टू आप टेन लिख दो, अपने आप ये फाइव हट जाएगा और टेन यहाँ पे अपने आप आ जाएगा। अब जैसे ही मैं एक्स इक्वल टू टेन कर रही हूँ तो देखो अब मैं प्रिंट एक्स कर रही हूँ तो मेरे को टेन मिल रहा है, ना कि फाइव मिल रहा है। तो अगर आपको कभी भी किसी भी वैल्यू को रीअसाइन करना है तो simple x equal to five लिखा था, फाइव हटाना है टेन डालना है तो एक्स इक्वल टू टेन डाल दो, अपने आप फाइव आपका हट जाएगा। तो ये थे कुछ बेसिक से प्रैक्टिस क्वेश्चंस। ये हमारी जस्ट अभी स्टार्टिंग है तो हम बेसिक से क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। जैसे जैसे क्लास आगे बढ़ेगी उसके बाद में हर एक सेशन में जैसे आपकी पाँच क्लास हो जाएगी हम कॉन्सेप्ट समझ लेंगे। हर क्लास में हम लोग प्रैक्टिस क्वेश्चंस तो करेंगे, लेकिन मैं आप लोगों की एक स्पेशल क्लास भी लूंगी जिस क्लास में हम लोग सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे होंगे बेस्ड ऑन द इंटरव्यू. अभी जस्ट स्टार्टिंग है इसलिए बेसिक क्वेश्चंस हैं, जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो एडवांस लेवल के क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व कर रहे होंगे। अब फाइनली हम लोग मूव करते हैं जो मैं बेसिकली आपको मैंने प्रॉमिस किया हुआ है डेटा क्यूरियस माइंड। सो ये क्वेश्चन है, इसको बनाइएगा, मुझे बताइएगा कमेंट करके कि इसका सही आंसर क्या है। Which of the following is a valid variable name in Python. चार यहाँ पे ऑप्शंस दिए हैं, कौन सा सही नाम है Python का वेरिएबल का, ये आपको यहाँ पे बताना है। चार ऑप्शंस आपको यहाँ पे दिए हुए हैं, राइट। अब जैसा मैंने प्रॉमिस किया आप लोगों को कि डेटा क्यूरियस माइंड मैं आप लोगों को ज़रूर कराऊंगी, तो डेफिनेटली आज का डेटा क्यूरियस माइंड में हम जो स्टोरी शेयर करने वाले हैं that is about the hurricane Katrina, right. बहुत लोगों ने जानते भी होंगे और शायद ये सुना भी होगा। सो यूएसए की हिस्ट्री में एक बहुत ही बड़ा हरिकेन तूफान आया था जिसका नाम था कैटरीना। उसमें कैसे data science हेल्पफुल था, और ये जो हरिकेन कैटरीना की हम लोग बात कर रहे हैं, ये बात कर रहे हैं 2005 की, राइट। उस समय जितना एडवांस डेटा आजकल है, data science एआई, उस समय भी चीज़ें थी बट इतनी ज़्यादा एडवांस नहीं थी जितना आज के दौर पे है। लेकिन तब से ही डेटा पे काम जो है वो चलता आ रहा है। तो जैसे ही ऐसा कुछ भी होता है, इवन अगर मैं आज के बारे में भी बात करूं 2005 के तो एक हम कैटरीना के बारे में बात करेंगे, लेकिन आज भी कभी भी कोई भी तूफान आता है तो सबसे इंपॉर्टेंट रोल जो प्ले होता है मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट तो करता ही है, लेकिन इसके साथ साथ आपका जो डेटा कलेक्ट होता है ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जैसे मान लो कि आपका ये है लेट्स सपोज अर्थ, ठीक है, ये I am very bad in drawing, माफ़ करना, ये मान के चलो आपका अर्थ है, ठीक है, और इसके इस पूरे सोलार सिस्टम में आपके पास मून है, लेट्स सपोज ये सन है, that is your moon, and ये है आपका अर्थ। तो हम सबको पता है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ हुई थी जहाँ पे हम लोग सब विटनेस किए और हम बहुत लकी हैं कि इस चीज़ को हम इंडिया में रह के विटनेस कर पाएँ कि अर्थ ने अपना मंगलयान जो है वो भेजा था। तो जैसे ही मंगलयान जाता है आपके सोलर पे, राइट, जैसे हम लोग मून पे सैटेलाइट्स भेजते हैं तो वो क्या करते हैं, वहाँ पे जाके हमको images, different different images type का डेटा जो है वो हमारे पास भेजते हैं और हम यहाँ पे उस इमेज वाले जो डेटा हमारे पास आता है उसको हम लोग क्या करते हैं, उससे एनालिसिस करके हम लोग यहाँ पे निकालते हैं। यही काम होता है। तो ये काम हो क्या रहा है, कोई भी सैटेलाइट अगर आपका मून में जा रहा है तो वो क्या कर रहा है, वो हमको डेटा भेजता है। जैसे ही वहाँ से हमको डेटा मिलता है हम लोग उसका एनालिसिस करना शुरू कर देते हैं और उससे हम लोग इंसाइट्स निकालना शुरू करते हैं। तो जो डेटा, अब देखो इंजीनियर साइंटिस्ट ने तो ये बना के एक सैटेलाइट भेज दिया, लेकिन अब जो डेटा आ रहा है उसको, उस पर बेसिकली काम करते हैं डेटा साइंटिस्ट और बहुत सारे ऐसे होनहार साइंटिस्ट हैं हमारे देश में जिस पे काम करते हैं। तो उस केस में भी आपका डेटा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब जैसे अगर मैं बात करूं अर्थ की, ठीक है, लेट्स से आपका अर्थ है। अब अर्थ में लेट्स सपोज कोई भी लाइक चेंजेस होते हैं, कुछ भी चीज़ होती है, प्लेटोनिक वेव्स आते हैं, कुछ भी मोशन होता है, तो डिफरेंट डिफरेंट डेटा कलेक्ट होता है। जैसे लेट्स सपोज मान लो कि कहीं पे लैंडस्लाइड हो रहा है या कहीं पे कुछ भी हो रहा है, फ्लड आ रहा है, तो डिफरेंट डेटा जो हमारे पास कलेक्ट होता है उसके अकॉर्डिंग डेटा साइंटिस्ट यहाँ पे बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं, राइट। जैसे जो जब भी कोई सैटेलाइट मून पे जाता है वहाँ से हमें डेटा भेजता है, तभी तो हमको समझ में आता है ये चीज़, तभी साइंटिस्ट रिसर्च करते हैं कि क्या मून में पानी अवेलेबल है क्या, तभी हमको ये सारी जो आपको इमेजेस शेयर होती है, नासा इसरो शेयर करते हैं, हमको पता चलता है। तो एक data science यहाँ पे भी स्पेस टेक में भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। खैर हम बात कर रहे थे कटरीना की, तो यहाँ पे क्या हुआ था, यूएस की हिस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा बड़ा डिजास्टर था जिसका नाम कटरीना रखा गया था इस तूफान का। तो hurricane Katrina was one of the most devastating hurricanes in the US history. तो क्या होता है, जब जब भी ऐसे कोई हरिकेन आता है, जो भी हमको इन्फॉर्मेशन मिलती है, ये सारा का सारा डेटा जो है वो कलेक्ट होता जाता है और उस समय में भी हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं data science का, जैसे अर्ली वार्निंग सिस्टम्स के लिए। तो डेटा साइंटिस्ट क्या करते हैं, अपनी मॉडलिंग टेक्निक, अपने DataAnalysis को यूज़ उस समय भी, भी किया गया था कि हरिकेन कटरीना से बचने के लिए हमको सारी चीज़ें जो है वो पहले से हम ऐसे वार्निंग सिस्टम्स को बना पाएँ। आज की डेट में तुरंत आपकी वेदर प्रिडिक्शन ऐप है, आप जाते हो देख लेते हो कि अरे पाँच दिन बाद पानी गिरेगा कि नहीं गिरेगा, वेदर प्रिडिक्शन ऐप ये बता रहा है। तो इस तरीके से काम करता है आपका data science. ठीक इसी तरीके से आप इमरजेंसी पे चीज़ें रिस्पॉन्स हो पाए, आपका रियल टाइम डेटा कलेक्ट हो पाए। अब देखो एक चीज़ को कि इस पे कितना इम्पैक्ट पड़ेगा, जो चीज़ आपको पहले से पता है। अगर हमारे पास एज अ डेटा साइंटिस्ट हम लोग इतने बढ़िया प्रिडिक्शन मॉडल्स बना देते हैं वेदर के, अगर हमको पता है कि इस जगह में तूफान आने वाला है, तो पहले ही अगर वहाँ के लोगों को उस एरिया से खाली करा दें तो कितना बड़ा लॉस हम ह्यूमंस लाइफ का लॉस हम बचा सकते हैं और उसके कई सारे फायदे हैं, राइट। अगर पहले से कोई चीज़ हम हमें पता है तो, तो डेटा उस तरीके से भी हमको मदद करता है कि हम सही तरीके से चीज़ों को कर पाएँ।
अब मान लो तूफान आ गया, ठीक है, अब किसी ने तो फ्यूचर नहीं देखा, मान लो तूफान आ गया, लेकिन जब तूफान आ गया उसके बाद भी डेटा बहुत बड़ा काम करता है। अब जैसे ही आपका तूफान आया तो आपको, अगर आपके पास डेटा नहीं होगा तो आपको पता ही नहीं होगा कि उस एरिया में कितने लोग इंजर्ड हैं, कितनी फैमिलीज रहती थी, कितनी फैमिलीज अब बची है, कितना वहाँ पे बेसिकली, अब जैसे मान लो बहुत बार हमने देखा ना फ्लड आता है तो रिसोर्स बहुत कम हो जाते हैं, ठीक है, लोग कहीं कहीं से, जैसे केरला में फ्लड आया था, रिसोर्स कम हो गए तो हम लोग दूसरे दूसरे स्टेट से खाना भेजना, बाकी एसेसरीज नेसेसिटीज़ की भेजना शुरू कर देते हैं। तो जब तक आपके पास डेटा ही नहीं होगा आपको कैसे पता चलेगा कि कितना रिसोर्स आपको किसको एलोकेट करना है। तो हर जगह data science का एप्लीकेशन देखने मिल जाएगा, चाहे वो कटरीना के टाइम से तूफान की बात हो 2005 से या आज के दौर में बात हो। तो जितने भी आपके ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड या नेचुरल कैलामिटी डिजास्टर या स्पेस साइंस की मैं अगर बात करूं, वहां पे भी आपका डेटा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। So that is about today's data curious mind. आप लोग को जो मैंने क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए दिए हैं उसको प्लीज़ अच्छे से बनाइएगा, मुझे कमेंट करके बताइएगा कि क्या उसका सही आंसर है, क्योंकि इतना पढ़ाने के बाद ना एज अ टीचर मेरी भी एक छोटी सी एक्सपेक्टेशन आप लोगों से होती है कि जो मैं पढ़ा रही हूँ आपको वो आपको सच में समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, राइट। और मेरे को तभी पता चलता है जब लोग आके कमेंट में लिखते हैं, आंसर करते हैं, तब मेरे को लगता है कि हाँ चलो इनको समझ में आ रहा है, तभी सेटिस्फेक्शन होता है पढ़ाने का। अदरवाइज तो ऐसा लगता है कि बस यूट्यूब में आए, बोले और चले गए, राइट। तो प्लीज़ मुझे बताना समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, ये भी बताना हो मैम फास्ट पढ़ा रहे हो, थोड़ा सा स्लो पढ़ाओ तो भी मेरे को बताना, ताकि मैं आगे आने वाले लेक्चर्स में इम्प्रोवाइज़ कर लूँ। और कुछ भी अगर डाउट आता है कि मैम आज की क्लास में ये चीज़ समझ में नहीं आई तो भी मेरे को कमेंट करके बताना। यूट्यूब का कमेंट आप लोगों के लिए हमेशा खुला है। इसके साथ ही आप कनेक्ट कर सकते हो द iScale के ऑफिशियल पेज पे और Instagram हैंडल है। इसके साथ ही अगर आप मेरे साथ निशांत भैया, हम दोनों भाई बहन के साथ भी अगर कनेक्ट करना चाहते हैं तो the iScale dot founders ये हमारा Instagram हैंडल है, यहाँ पे भी आके आप हमारे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो all the very best, practice करना और खुद से जो मैंने जितना भी code आज आपको कराया ना जुपिटर नोटबुक पे, नोट्स सारे के सारे अवेलेबल हैं। द iScale की वेबसाइट्स पे जाके नोट ले लीजिएगा, प्रैक्टिस करिएगा और मुझे बताइएगा कैसी लगी क्लास और क्या कुछ समझ में आया, क्या समझ में नहीं आया। So all the very best, keep learning, keep coding and stay motivated. Thank you so much.